हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को इस यूट्यूब चैनल में और हम बात करने वाले हैं बेहद ही इम्पोर्टेंट रिपोर्ट को लेकर के। तो आइए इसके एक एक पॉइंट को देखते हैं और समझते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं कि Nokia के नए प्रेसिडेंट और CEO बन गए हैं कौन, तो Pekka Lundmark. और ये रहे Pekka Lundmark, जो कि भारतीय मूल के राजीव सूरी के स्थान पर ये बन गए हैं, यानी कि Pekka Lundmark बन गए हैं Nokia के प्रेसिडेंट और CEO। ये अमेरिका मूल के हैं। यदि हम बात करें कि ये प्रेसिडेंट बने हैं यानी कि प्रमुख बने हैं, CEO बने हैं यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि मुख्य कार्यकारी अधिकारी बन गए हैं Pekka Lundmark. तो उम्मीद है कि यहाँ तक आप वीडियो को समझे होंगे। अब हम बात करेंगे Nokia को लेकर। Nokia जो कि Finland की बहुराष्ट्रीय दूरसंचार कंपनी है, दूरसंचार कंपनी यानी कि टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है Nokia. यदि बात करें कि इसका स्थापना कब किया गया था तो 12 मई 1865 को। इसका हेडक्वार्टर है Espoo जो कि Finland में ही है। इसके फाउंडर यानी कि संस्थापक कौन है तो फ्रेडरिक आइडेस्टम, और ये रहे फ्रेडरिक आइडेस्टम। इनके साथ साथ एक और व्यक्ति हैं जो कि फाउंडर ही हैं, इनका नाम है लियो मैकेलिन, और ये रहे लियो मैकेलिन। यदि हम बात करें कि इसके Nokia के चेयरमैन कौन है तो रिस्टो सिलेलास्मा। और आप यहाँ पर भी देख रहे हैं कि ये अपना कंट्री है India और ये है Finland का Espoo. तो उम्मीद है कि यहाँ तक आप समझे होंगे। अब जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट Finland को लेकर के। Finland की राजधानी है हेलसिंकी, मुद्रा है यूरो। राष्ट्रपति वर्तमान में है सौली निनिस्टो और ये रहे सौली निनिस्टो। प्रधानमंत्री वर्तमान में है साना मरीन और ये रही साना मरीन। साना मरीन को लेकर के एक इम्पोर्टेंट बात करना चाहें तो दुनिया की सबसे युवा प्रधानमंत्री ये हाल ही दिसंबर 2019 में चुनी गई थी और इनका उम्र महज 34 वर्ष है। तो उम्मीद है कि।